हेलो फ्रेंड्स, मैं आशिमा स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल KITCHEN PARTNERS TM एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने जा रहे हैं व्रत वाले आलू। बहुत ही आसान तरीके से बनाए हैं, आप किसी भी व्रत में इजी तरीके से बनाकर खा सकते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं कि व्रत वाले आलू कैसे बनाते हैं। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन बटन भी प्रेस कीजिए, कोई भी वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और प्लीज़ वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, उसको छील लिया है। छीलने के बाद हम इस तरीके से काट लेते हैं छोटे छोटे पीसेस में। देखिए इसी तरीके से हम सारे आलू बारीक काट लेते हैं। बहुत ही आसान तरीके से ये विधि बताई है हमने, आप प्लीज़ एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सारे ही आलू मैंने काट लिए हैं। यहाँ पर मैंने अलग से दो टमाटर और दो हरी मिर्च ले ली हैं तड़का लगाने के लिए। इसको भी हम बारीक काट लेते हैं और पैन में या कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लेते हैं। ऑयल आप देख लीजिएगा, अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं ज़्यादा डाल लीजिएगा, अगर थोड़ा पसंद करते हैं थोड़ा डाल लीजिएगा। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है उसमें हम डाल देते हैं टमाटर। आप चाहे तो थोड़ा सा ज़ीरा भी डाल सकते हैं इसमें, पर मैं यहाँ पर ज़ीरा नहीं डाल रही हूँ, डायरेक्टली ही टमाटर डालकर पका रही हूँ इसको। अच्छे से हमने इसको पका लेना है टमाटर को, ताकि कच्चापन ना रहे इसमें। इसको हिलाते रहेंगे, घुमाते रहेंगे अच्छे से। जैसे ही थोड़े से पक जाएँगे इसमें हमने हरी मिर्च डाल देनी है। हरी मिर्च देख लीजिएगा, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो ज़्यादा डाल दीजिएगा, नहीं है तो कम डालिएगा। आप मेरे चैनल पे जाके बहुत ही आसान तरीके से बनाई हुई रेसिपीज़ देख सकते हैं, जो आप आसान तरीके से बना सकते हैं और कम टाइम में बना सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, थोड़ी सी लाल मिर्च। मैं यहाँ पर हल्दी नहीं डाल रही हूँ, बिना हल्दी के ही बनाना है हमें। यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं अच्छे से पक जाएं, टमाटर भी कच्चे ना लगें। ढक देते हैं दो मिनट के लिए। दो मिनट के लिए इसका लिड हटा देते हैं और इसको फिर अच्छे से हिला देते हैं।
यहाँ पर मैं डाल रही हूँ सूखा पीसा हुआ धनिया। धनिया का भी फ्लेवर सूखे आलू में, व्रत वाले आलू में बहुत अच्छा आता है। देखिए यहाँ पर हमारा तड़का बनकर रेडी हो चुका है। जैसे ही तड़का बन जाएगा उसमें हम आलू डाल देते हैं जो हमने चॉप करके रखे हुए हैं। यहाँ पर सारे आलू हमने डाल दिए हैं, इसको भी अच्छे से हिला देते हैं। अगर इस रेसिपी के साथ आपको और भी अच्छी अच्छी व्रत रेसिपीज़ चाहिए जो आसान तरीके से कम टाइम में बनाएँ तो आप हमें बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, और इजी तरीके से बनाकर हम वो भी रेसिपीज़ आपको दिखाएंगे। अच्छे से इसको हिला देना है। अगर आलू जुड़े हुए हैं तो उसको हल्के हल्के से अलग कर देना है। हाथों से भी कर सकते हैं, चम्मच के सपोर्ट से या कड़छी के सपोर्ट से कर सकते हैं आप। मिक्स कर देना है। ऑयल अगर आपको कम चाहिए तो आप कम डाल सकते हैं, ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा ज़्यादा ऑयल लिया है। ज़्यादा ऑयल से अच्छा लगता है ये आलू, क्योंकि ज़्यादा सूख जाएगा तो अकेले आलू खाएंगे तो वो खाने में ज़्यादा टेस्टी नहीं लगेंगे। या फिर आप इसको दही के साथ भी खा सकते हैं। थोड़ी देर अच्छे से ढक के रख देते हैं दो मिनट के लिए। हाई फ्लेम पे ही मैंने रखा है ढककर। जैसे हमने लिड हटाया है, इसको देख लेते हैं कि ये कैसे बने हैं हिलाकर। देखिए यहाँ पर आलू का कलर भी चेंज हो चुका है, अच्छे से पक चुके हैं, सारे फ्लेवर्स आ चुके हैं जो भी हमने मसाला डाला है। देखिए यहाँ पर आलू भी बॉयल बहुत अच्छे से हुए थे और इसका तड़का भी हमने अच्छे से लगा लिया है। आप चाहे तो जो बारीक वाला धन, धनिया होता है हरे वाला, उसको बारीक चॉप कर लीजिएगा, इसमें वो भी हम डालेंगे अभी। और कोई मसाला नहीं डालेंगे, बिल्कुल ही कम मसालों के साथ बनाया है, बहुत ही अच्छे फ्लेवर आएगा। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा ये व्रत वाले आलू इस तरीके से बनाकर, और बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा बनाने में। यहाँ पर हमने हरे वाला धनिया डाल दिया है काट कर। मिक्स कर देते हैं अच्छे से।
धनिया डालकर भी हम इसको एक मिनट के लिए ढककर रख देंगे। ढकने के बाद फिर दोबारा से धनिया डालेंगे, इसको सर्व करेंगे। और हाँ, अगर आपको ये हमारी रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ज़रूर कीजिएगा। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, बेल आइकन बटन भी प्रेस कीजिए। कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी है, आपको पसंद आई है या नहीं पसंद आई, आप इस तरीके से बनाते हैं या नहीं बनाते। तो प्लीज़ जल्दी से मिलते हैं हम एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much and bye bye.